हेलो आवरीवन DC मशिन एंड ट्रांस्पोंअर जेम आपड़े चैपटन नंबर बे येटले के DC जनेरेटर चैपटन नंबर बे मापड़े अंतीम टोपेक इटले के DC जनेरेटर ना उपियोग विशेवनी वाद करवानी हती उप्योग विशेवनी वाद करवानी हती अगाव आपने DC जनेटर मा जे उत्पन्थ हती होई जो लगलग प्रकानी जे ब्या मुख्य असर हो हती कि जैनू नाम हतु आर्मेचर रियेक्शन नी असर औने कॉमिटेशन नी असर तो बन्ने असर कहे रिते पैदा थाई बन्ने असर मा पैदा थावा थी DC जनेटर उपर कया प्रकानी असर थाई अने बन्ने प्रकानी इफ्यक्ट ने दूर करवा माटे नी पद्ध दियो ये जे खुबज मोश्ट आयमबिक वेस्चन हतो जनिचर्चा आपने अगाउना लेक्चर मां करी चुक्या हता वे आधना लेक्चर मां आपने DC जनेटर ना उप्योग विश Jamie बाद करी शुँ तो DC जनेटर ना उप्योग विशbeitet scorpion कर पेला शव प्रथम आपन ये ख्याल हो जो ये के DC जनरेटर ना किटला प्रकार होए तो DC जनरेटर ना प्रकार हो इसे जारे आपने वाद करी हती तो ए समय यहनु आपड़े क्लासिफिकेशन करी होतु के DC जनरेटर ना मुख्यात वेकुल त्रण प्रकार होए जमानों प्रथम प्रकार हतो संद प्रकानु जनरेटर त्यार पची सिरित प्रकानु जनरेटर औने कंपाउंड प्रकानु जनरेटर औने कंपाउंड प्रकाना जनरेटर मां बिजाबय पेटा भी बाग हता यह लेके cumulative compound अने differential compound तो आजे तमाम generator होए कि तमाम generator पई की कई जग्या एव अपराई ए वस्तु जानुए आपड़ा माटे खुबज जरूरी छे अने वस्तु आपने कई रिते जानी सकाई तो ए वस्तु आपने load characteristic पर थी जानी सकाई अगाव जारे आपने DC generator नी characteristic विशनी वाद करी हती तो ए समय आपने जोई हतु के DC generator माँ कुल बेया प्रकानी characteristic होई जे मानी जे प्रथम characteristic हती जनुँ नाम हतु magnetizing characteristic और बिजी characteristic हती जनुँ नाम हतु load characteristic तो load characteristic माँ आपने जोई हतु आरी ते कि mainly यह voltage नहीं यह आपनो load current दर्श आवेलो होए हवे आ characteristic मा आपने दरेक प्रकाना generator विशेवाद करी हती जैम के जो कोई sunt प्रकानू generator होए तो sunt प्रकाना generator मा कईक आ रिते characteristic हती इलिए जारे आपने load current वदारता होई ये तो आपनों जे voltage होए ए voltage थोड़ा प्रमाण मा गटतो हतो तो आजे characteristic हती यह यह शंट प्रकाना generator नहीं हती त्यार पछे आपने जोई हतु कि सिरीद प्रकानू generator होए इस सिरीद प्रकाना generator मा खुबत जडब थी आपने voltage प्यादा करी सकाए छे तो सिरीद प्रकाना generator मा काईक आप्रमाणे के रेक्रेश्टिक हती सिरीद प्रकानू generator अने compound generator मा आपने जोई हतु कि क्युमिलेटिव अने differential compound तो क्युमिलेटिव कंपाउंड मा शंट अने सिरीज वाइन्डिंग ए बन्ने नी रचना ए रिते होई कि बन्ने ने काराने जे flux प्रकान थाए ए एक दिशा मा थतु होई जारे differential मा शू होई तो शंट अने सिरीज वाइन्डिंग बन्ने नी गोठमन ए रिते करेली होई कि बन्ने ना जे flux मरता होई ये बन्ने ना flux एक बिजानी विरुद दिशा मा मरता होई येले क्युमिलेटिव मा जे voltage होई ए वल्टेज आपने वदू मरशे और ये डिफ्रेंशियल मा जे voltage मरशे ए वल्टेज खुब जडबती गटी जैसे तो ये जोई ये के सव प्रथम तो जे क्युमिलेटिव होई ए क्युमिलेटिव कंपाउंड मा वल्टेज आपने थोड़ो वदू मरतो होई क्युमिलेटिव कंपाउंड प्रकानू जनरेटर और ये जे डिफ्रेंशियल प्रकानू जनरेटर होई ये डिफ्रेंशियल प्रकाना जनरेटर मा जे voltage होई यार इते खुब जडब थे ये गटतो होई डिफ्रेंशियल प्रकाननू कंपाउंड जनरेटर तो सव प्रथम तो आजे दरेक क्यारक्टरिस्टी होए यह अपने ख्याल हो जोईए हवे आज दरेक क्यारक्टरिस्टीक पर थी आपणे दरेक ना उप्योग होई से बात करी शुँँ तो प्रथम आजोई शकाए कि आपन ने संट प्रकानों जनरेटर आपलू छे तो संट जरेटर कई जग्याए वप्राए तो संट जनरेटर न उप्योग आपने हमेशा कोई लाइटिंग माटे अथो पावर सप्लाई माटे अथो बैटरी चार्जिंग माटे करी सकाए संट प्रकाना जनरेटर न उप्योग आपने बैटरी चार्जिंग माटे करी सकाए क्याम बैटरी जार्जिंग माटे करी शकाए तो संट जनरेटर मा आ रिते आपने वल्टेद ने अच्छड राखी शकातो हुए अपने ख्याल जेके जारे कोईपन ब्याटरी नू चार्जिंग करू होए तो ब्याटरी नू चार्जिंग करवा माटे एक प्रकान ना कॉंस्टन्ट वॉल्टेज सतत ब्याटरी ने मडवा जोईए वल्टेद मा कोई प्रकानों फेरफान ना था हो जोई है तो यहां जोई शकाई कि आ रिते कॉंस्टन्ट वल्टेद नो ग्राफ आपने संट प्रकाना जनरेटर मा जोवा मड़े छे लिए संट प्रकाना जनरेटर बैटरी चार्जिंग माटे वापरवा मा खुबज उप्योगी चे त्यार पछी बिजो जे प्रकार से सिरीद प्रकानों जनरेटर तो सिरीद प्रकाना जनरेटर मा जोई शकाए है कि लाइटिंग माटे नावापरी शकाए कि हमके वल्टेज खुबज जडब थी वदी जाए छे आपणे जो यह सिए कि जे शिरीद प्रकानों जनरेटर से जे जिरीद प्रकाना जनरेटर मा आरी ते जे वल्टेज होई यह वल्टेज मा खुबज जडब थी वदारो थतो होई जो आपने लाइटिंग माटे बाप रिशू तो लाइटिंग माँ शौट सर्गीट थाई जाए ले कई जग्याए वप्राए तो रेलवे माँ बुस्टर तरीके वप्राए अपनी ज़े रेलवे होए ये रेलवे लाइन माँ बुस्टर तरीके ये बुस्टर मा शिरीद प्रकाना जनरेटर नो उप्योग करवा मा आउतो होए क्यामके बुस्टर मा वल्टेज नी जरुयात खुबज बदु होए खुबज ओछा समय मा मैक्सिमम वल्टेज मेडवा ना होए आने उचा सवाय मां जारे मेकसिमम वल्टेद मेडवा होई तो इस सिरीज जनरेटर नी मदधि मेड़ी सकाता होई तो इस सिरीज जनरेटर रेलवे मां बुस्टर मां वापरवा मां आउतु होई छे थ्यार पसे आपने जोईशू compound मा cumulative प्रकान नू compounds rate तो cumulative compound मा आपने जोईँ के cumulative compound मा जे बन्ने winding होई series अने sunt winding ए बन्ने winding नो जोड़ान ए रिते होई के बन्ने ने कारणे जे flux मरतु होई ए एकद दिशामा मरतु होई तो जे voltage होई ए वल्टेज मा पन हम्मेशा वधारो थाए यह जोई शकाए कि cumulative compound मा आपने आ रिते जे voltage होई ए voltage वधू प्रमाण मा मरतो होई एले जारे आपने load मा वधारो करिए तो ए समय वल्टेज मा पन वधारो थाई के जनरेटर मा cumulative compound मा तो आजे जनरेटर होई एक कई जग्ये आपने वधू शकाए तो जहां आपना load वधारे होई यह जग्याए load नी संख्या वधू थाती होई ने load नी संख्या वधू थाती होई ने voltage पन आपने जो वधू प्रमाण मा जोईतो होई तो ए समय आपने cumulative प्रकाणनु compound जनरेटर आपने वापनी सकाए से यह आपने आपने आपेलू छे अचड वल्टेज ड्राइव तरीके अचड वल्टेज ड्राइव तरीके आप्रकाणा जनरेटर नों उप्योग करवामा आवतो होई छे कियमकि आ रिते वल्टेद ने आपने एक सिथी दिशामा कॉंस्टन्ट पन मेड़ू इसकाद होई औने अंतिया आपन ने आपेलू छे डिफ्रांशियल प्रकानू जनरेटर तो डिफ्रांशियल मासू होई तो बन्ने जे वाइंडिंग होई संट अने सिरीज वाइंडिंग ये बन्ने वाइंडिंग ने गोठवन काई के रिते होई कि बन्ने ने काराने जे फ्लक्स मरतु होई ए फ्लक्स एक बिजाने विरूद दिशामा होई फ्लक्स जारे विरूद दिशामा होई बन्ने वाइंडिंग नू तो ए समय कोल फ्लक्स मा घटाडो थाए यह जिल अउटपूट वल्टेज होए ए वल्टेज मा पंड जड़वती घटाडो थाए यह जोवा मड़े यह वल्टेज डिफरेंशल कमपाउंड मों आ रिते खुबत जड़वती घटी जता होए आ रिते वल्टेज वेल्डिंग मा ए प्रकान ना वल्टेज नी जरुए याथ होई कि ये वेल्डिंग मा जायत में करन्ट वदारो त्या वल्टेज खुब जड़वती गटवा जोईए कि वेल्डिंग मा करन्ट नी वदारे जरुए याथ होई वल्टेज नी ओसी जरुए याथ होई एले welding करवा माटे differential प्लकाना जनरेटर नों उप्योग करवा मा आउतो होई छे तो तमाम जनरेटर आपने जोया कि जे संट जनरेटर होई ए बैटरी जाजिंग माटे वप्राई अथो लाइटिंग माटे वप्राई सिरीज जनरेटर होई ए वल्टेज खुबाज भधूर प्रामाण मा जोयतो होई एले के रेलवे मा बूस्टर नीजग्या वप्राई क्युमिलेटिव कंपाउंड जनरेटर ए पन अचण वल्टेज माटे एले वल्टेज ड्राईव माटे वप्राई अने डिपरेंशल कंपाउंड जनरेटर ए जारे वल्टेज जडब थी ओचा थता होई एले के विल्डिंग करऊ माटे खुबज उप्योगी छे तो अई ते ग्राप पर थी दरेक जनरेटर ना जे उप्योगों होई दरेक विद्ध्यार थी कोईपंड थियरी होई एक कोईपंड थियरी ने बूक माथी तयार करवाने बडले आपना जे विडियो लेक्चर डिलिवर करया छे ए विडियो लेक्चर ने अटलिस्ट 233 वार जोईलेवा और जोया पच्छी पोतानी जे मवलीक परिबासा होई ये मवलीक परिबासा मां एसाइमेंट ना अंसर लखवा और एज परिबासा मां क्येस्टन ने तयार करो क्याम के डिपाट्मेंट जरब थी हाई खुब सारो प्रहतन करवा माई रोयो छे के दरेक थियरी ने प्रैक्टिकली वे मां समझावा नो खुब सारो प्रहतन करेल छे जमा दरेक विद्ध्यार्थी पंड सारी ते साथ सकाराप छे तो जीटियू मां पंड जे एकजाम होई एकजाम मां खुब सारी ते क्येस्टन ना अंसर लखी सका छे तो अशारा कुजू कि आदना लेक्चर मां दरेक विद्ध्यार्थी ने सारी ते ख्याल आयो होशे ठेंक्यू